आज हम चलाएंगे हीरो की 160 सीसी की बेस्ट बाइक यानी कि xtreme 160R स्क्रीन पे आप देख रहे हैं। और ये बाइक शुरुआत में मैं बता दूं मेरी पर्सनल फेवरेट बाइक है ये 160 सीसी सेगमेंट में। तो आज बारी इसको चलाने की है और मैं वॉइस ओवर करके ही सारी चीज़ आपको बताऊंगा। शुरू में ही क्लियर कर दे रहा हूँ, मेरे पास कोई एक्शन कैमरा नहीं है कि जिसको हेलमेट पर लगा के मैं चलती बाइक पर बोलते हुए वो करूँगा, लेकिन चला मैं रहा हूँ इसलिए मुझे अच्छे से पता है कि इसमें जो है क्या एक्सपीरियंस मुझे हुआ, चलने में कैसी है, माइलेज वगैरह कितना मिल जाएगा, सारी चीज़। तो फटाफट रिव्यू स्टार्ट करते हैं। और ये एक राइड रिव्यू है इसलिए आप ध्यान रखें, वॉक अराउंड रिव्यू इसमें इंक्लूडेड नहीं है। तो अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक किए बिना और चैनल को सब्सक्राइब किए बिना मत जाइएगा आप। चलिए शुरुआत करते हैं, इसको हम चलाते हैं। तो देखिए चलाने में बाइक बहुत प्यारी है, नो डाउट। मेरी जो बाइक के साथ जो एक्सपीरियंस है वो काफ़ी अच्छा है, क्योंकि जो पुरानी मॉडल थी xtreme 160R मेरे दोस्त के पास थी और मैंने उसको बहुत चलाई थी। ये एकदम नई मॉडल है, लेटेस्ट 2023 मॉडल है। तो इसको चलाने के बाद मेरा पहला इंप्रेशन यही है, वाओ, मतलब जो इनिशियल रिस्पॉन्स है ना इस बाइक का, जो पिकअप है वो मुझे बहुत अच्छा लगा। ठीक है, 160 सीसी बाइक में ये झटके नहीं देती है, स्मूथ पिकअप आपको देती है। और साथ ही साथ जो इंजन रिफाइनमेंट है वो मुझे काफ़ी अच्छा लगा। पल्सर के मुकाबले तो बहुत बेहतर है, मतलब मेरे पास एन एस वन सिक्सटी है उसके मुकाबले बहुत बेहतर है इंजन रिफाइनमेंट, कोई डाउट नहीं करना है। ठीक है, ब्रेकिंग रिस्पॉन्स भी बहुत अच्छा है और सस्पेंशन सेटअप इसके काफ़ी इंप्रेसिव हैं, अच्छे लग रहे हैं चलाने में। अब देखिए जो मैं इसको चला रहा हूँ तो इसकी वजह से मेरी हाइट करीबन छः फीट के करीब है, तो मुझे इसको चलाने में ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं हो रही है। लेकिन हाँ, कहीं ना कहीं मुझे ये ज़रूर लग रहा है कि ये अगर आपकी हाइट बहुत ज़्यादा है, छः फीट के ऊपर है, तो एक बार आपको टेस्ट राइड लेके देख लेना चाहिए। ठीक है, क्योंकि मुझे कॉन्फिडेंस आ रहा है इसको चलाने में, कोई दिक्कत की बात नहीं, बहुत अच्छा कॉन्फिडेंस आ रहा है। लेकिन कहीं ना कहीं मुझे ऐसा लग रहा है कि हाइट अगर थोड़ी सी मेरी कम होती इस पर तो फिर और मेरे को बेहतर लगता है। ठीक है, ये बात है। काफ़ी लाइट वेट बाइक है, बहुत ज़्यादा हैवी भी नहीं है और ये नहीं है कि बहुत ज़्यादा लाइट वेट है, बट ठीक है, बहुत अच्छा है। जो भी इसका वजन है काफ़ी बढ़िया है, लगभग एक सौ चालीस किलोग्राम की इसका वेट है। माइलेज इसमें आपको देखिए पैंतालीस के ऊपर का माइलेज आप आराम से निकाल लेंगे अगर आप ढंग से चलाते हैं। अगर आप रफ एंड टफ तरीके से चलाएंगे तो चालीस से पैंतालीस के बीच में ही माइलेज मिलेगा, ये सच्चाई है। ठीक है, टायर्स पीछे के आपको जो मिलते हैं रेडियल ट्यूबलेस टायर हैं, ये एडवांटेज है। रोड प्रेजेंस इसका अच्छा है, बढ़िया है, चलती है तो अच्छी लगती है। चारों तरफ से देखने में कैसी लग रही है आप कमेंट करके बताइएगा। और इसका स्टील ब्लैक 2.0 जैसे मेरे हाथ लगेगा भाई उसको चला के दिखाऊंगा, मुझे बहुत पसंद है वो वाला कलर। ठीक है, तो देखिए मैंने इसको चला लिया और सिंपल भाषा में यही बोलूँगा, बाइक बेस्ट है, चलाने में बढ़िया है, टेस्ट राइड लीजिए, मज़ा आ जाएगा। और दूसरी बाइकों का भी ले लीजिएगा ताकि आप कंपेरिजन कर पाएँ। मैं मिलूंगा अगली वीडियो में, ध्यान रखिएगा अपना।